ये वाली मूवी रियल इवेंट्स के ऊपर आधारित है, तो इसे उसी नज़र से देखो तभी आप इसे इंजॉय कर पाओगे, वरना तो आपको लगेगा कि क्या कहानी चल रही है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Gurgaon Gurgaon. नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Gurgaon मूवी की जो 2016 में आई थी। हाँ हाँ, अभी वो फिलहाल गुरुग्राम हो गया। इसे डायरेक्ट किया है शंकर रमन ने। इसके अंदर कास्ट है Akshay Oberoi as a Nikki, Pankaj Tripathi as Khairi Singh, Ragini Khanna as Preet और बाकी अन्य कलाकार। मैंने कुछ टाइम में इतनी ज़्यादा मूवीज़ और इतनी ज़्यादा सीरीज़ देख ली है कि अब मैं बहुत ज़्यादा चूजी हो गया हूँ। चूजी मतलब चूज़ करने वाला, ठीक है ना, कुछ और मत ले जाना। और वो इसलिए होना पड़ा कि यार अब मैं अपना ऐसी कोई मूवी या ऐसी कोई सीरीज़ देखकर अपना ना तो टाइम ख़राब करना चाहता हूँ और ना ही मैं फिर अपना दिमाग ख़राब करना चाहता हूँ, क्योंकि यार एक तो उसे ठीक होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। इतनी बकवास मूवी देखो या इतनी बकवास सीरीज़ देखो, अभी फ़िलहाल हाल टाइम में मैंने बहुत सारी घटिया सीरीज़ देखी है और घटिया मूवीज़ भी देखी है, तो उससे उभरने मुझे टाइम लग जाता है यार, एक तो उससे सरदर्द हो जाता है। और रही बात इस मूवी की, तो ये मूवी मैं बहुत टाइम से देखना चाहता था क्योंकि ये रियल इवेंट्स के ऊपर आधारित है, तो इसके प्रति मेरी उत्सुकता तो और ज़्यादा बढ़ी हुई थी। ये मूवी डार्क साइड दिखाती है Gurgaon में, जब बहुत सारे किसानों की ज़मीन जो है वहाँ पर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंडर आ गई थी, तो बहुत सारे लोग रातों रात अमीर हो गए थे और उन्होंने ज़मीन के लिए अपने भाइयों तक का कत्ल कर दिया था। कुछ ऐसा ही किया खैरी सिंह ने, जिसे प्ले किया है Pankaj Tripathi ने, तो अपने भाई का वो कत्ल कर देता है ताकि उसके हिस्से में वो सारी की सारी ज़मीन आ सके। और साथ ही साथ इसमें हरियाणा के एक लिंग अनुपात को भी दिखाया गया है कि खैरी सिंह वो अपनी एक या दो दिन की बेटी, जन्मी हुई बेटी को वो दफना रहा है, जो कि जबकि वो जिंदा होती है। अपनी वाइफ को यह कहता है कि ये तो मर चुकी है, जबकि वो जिंदा अपनी बेटी को दफना रहा होता है। और साथ ही साथ ये कहता है कि मुझे लड़कियां जो हैं उनको पालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, उन लड़कियों को पालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत महसूस होती है। लेकिन बाद में एक महाराज, जिसे वो कह रहा था कि महाराज किसके ऊपर या कोई गुरु अपने आप किसी को मानता होगा, उसको जब वो इसे कहता है कि भाई तुझे अगर अपना भाग्य खोलना है तो तुझे लड़की, मतलब एक संतान, लड़की संतान चाहिए ही चाहिए। तो उनके कहने पर एक लड़की को ये गोद लेता है जिसका नाम ये प्रीत रखता है, और हर काम या अपने हर बिजनेस का वो शुरुआत जो है वो प्रीत के नाम से वो शुरू करता है। खैरी का एक बेटा है निक्की, जो इस बात से बहुत ज़्यादा नाराज़ है कि खैरी यानी उसके पिता एक ऐसी लड़की को ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं जो उसकी है भी नहीं। खैर निक्की जो है इस मूवी में बहुत ज़्यादा बिगड़ैल है, जुआ खेलता है, पैसे का बहुत ज़्यादा घमंड है, और इसी जुए की लत में वो एक करोड़ रुपया हार जाता है। और एक करोड़ रुपया देने के लिए वो अपनी बहन को किडनैप यानी प्रीत को किडनैप करने का प्लान बनाता है ताकि अपने बाप से वो तीन करोड़ रुपये ले सके। यार ये अमीरों के चौंचले भी ना यार, जिन्होंने मेहनत नहीं की होती और जिनके पास रुपया आ जाता है ना, जिन्होंने हकीकत में स्ट्रगल नहीं करके देखा, तो वो पैसे की कदर नहीं जानते हैं। वो अपने आप को बस बहुत बड़ा देवता या भगवान समझने लग जाते हैं, आप उस घमंड में वो जीने लग जाते हैं। खैर निकी जो है वो प्रीत को किडनैप करवा देता है, तो प्रीत को पता चलता है कि निकी ने उसे किडनैप करवाया है। इस चीज़ को लेकर निकी और प्रीत के बीच में काफ़ी सारी बहस भी होती है और एक एक्सीडेंट वो गाड़ी में ही चल रहे होते हैं इस बात को लेकर। तो गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है और एक तरीके से निक्की जो है वो प्रीत को बचाता भी नहीं है, उस गाड़ी को वो समुंदर या वो एक समुंदर तो क्या कहूँ यार, तालाब ही था, उस तालाब में वो धक्का देता है जिसमें प्रीत की मौत हो जाती है। और फिर निक्की घर पे आके ऐसे प्रिटेंड करता है कि उसने बचाने की कोशिश की थी, लेकिन हकीकत में कुछ नहीं हुआ, जबकि ये बात निक्की की माँ को पता चल जाती है कि निक्की ने ही प्रीत को मारा है। और लास्ट में जो होता है वो सचमुच में रोंगटे खड़े कर देता है। निक्की की माँ ही निक्की को गोली मार देती है, यानी उसी की यहाँ खोपड़ी में गोली मार के उसकी हत्या कर देती है। सच में ये लास्ट वाला सीन मैंने बिल्कुल भी इमेजिन नहीं किया था। हाँ, Gurgaon में बहुत सारी खबरें आई थी कि भाई टोल टैक्स पर, वो टोल नाका के ऊपर कैसे लोग गोली चला देते हैं, या फिर वहाँ की जो पुलिस है वो कैसे इनकैपेबल है वहाँ के क्राइम को कंट्रोल करने में या फिर आ, कुछ सुधार करने के अंदर। ऐसी लाइफस्टाइल दिखाना जिनके पीछे एक डार्क साइड भी छिपी हुई होती है, तो वाकई में ये मूवी आपको ज़रूर देखनी चाहिए। खैर, मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन स्टार। आप लोग जाके ज़रूर इस मूवी को देखें, बहुत ज़्यादा अच्छी मूवी है। ये एक ऐसी साइड भी आपको दिखाने की कोशिश करेगी कि हाँ, ऐसी ऐसी लाइफ भी लोग जी रहे हैं। खैर, जिन्होंने देख रखी है वो अपने व्यूज़ या अपने थॉट्स वो मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स ओपन रहता है। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।